हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज हम आपका mock test 8 लेने वाले हैं। हमने जो mock test 7 आपका लिया था वो हमने लिया था गुवाहाटी हाई कोर्ट 2018 में जो गुवाहाटी हाई कोर्ट का जो क्वेश्चन बना था उससे हमने आपका रीजनिंग का कुछ क्वेश्चंस, जीएस का कुछ क्वेश्चंस और इंग्लिश का कुछ क्वेश्चंस लिया था। आज हम उसी का कंटिन्यूएशन में हम सेवन सेकंड सीरीज़ ले रहे और mock test 8 हम कंटिन्यू कर रहे हैं। हमारा Assam Direct Recruitment का और dhs का क्रैश कोर्स चल रहा था। अभी तक हमने 12 लेक्चर रीजनिंग का, अराउंड 10 लेक्चर हमने मैथ्स का कवर अप कर लिया। इस महीने का लास्ट तक या नेक्स्ट महीने के फर्स्ट वीक तक आपका मैथ्स और रीजनिंग हम पूरा कवर अप कर लेंगे। और हमारा mock test जो लास्ट 5 इयर्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितना भी डिपार्टमेंटल क्वेश्चन आया हुआ है वो हम आपको पूरा कवर अप करने का कोशिश करेंगे। तो अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए। तो हम mock test ऐसे लेते हैं, आपका 20 क्वेश्चंस का ये सीरीज़ रहने वाला है। आप एक काम कीजिए, एक पेज में क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 20 तक लिखिए। हम आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड कराएंगे, आप अपना आंसर लिखेंगे, फिर उसके बाद हम आपको ऑप्शंस बताएंगे और अपना क्रॉस चेक कीजिए अपना आंसर, और comment सेक्शन में आप हमें अपना मार्क्स बताएंगे। तो चलिए सर, हम अपना mock test स्टार्ट करते हैं। I wish you all the very best and let's start. Question number 1, question number 1 बोल रहा है आपका, a person who does not believe in the existence of God. ये आप सबको पता होगा। Answer is your atheist. Question number 2, a person who cannot be easily pleased, जिनको इजीली मनाया नहीं जाता है उनको क्या बोलते हैं? Answer is fastidious. फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number 3, a person who is indifferent to the pains and pleasures of life. ये जितना भी क्वेश्चन है ना सर, वो सब एसएससी का प्रीवियस ईयर ही क्वेश्चन लिया गया था गुवाहाटी हाई कोर्ट का। Answer is your stoic. Question number 4, a person who has good taste for food. Answer is your gourmet. ये हमने ऐसे याद किया था जब हमने दिल्ली में थे हम, उस टाइम पे हमने ऐसे याद किया था।
आपका, आपको यह नाम याद होगा, मतलब बाबा राम रहीम आपने नाम सुना ही होंगे। तो उस टाइम पे जब हम दिल्ली में थे तो बाबा राम रहीम उन मतलब उनको सेंटेंस किया गया था जेल में। आपको पता है वहाँ पे नॉर्थ इंडिया में बहुत सारा प्रॉब्लम हुआ था उनको लेके। और उनका एक असिस्टेंट का नाम था गुरमीत नाम था, आप नाम सुने होंगे इनका नाम, गुरमीत नाम था उनका, लड़की थी, मतलब उनका, उनको बेटी मानते थे वो, उनको मतलब बाबा राम रहीम का बेटी माना जाता था उनको, तो गुरमीत नाम था उनका। तो मैंने ऐसे बताया, मैं मतलब मैंने ऐसे याद किया था। और ये जो बाबा राम रहीम थे ना, ये मतलब उनके बारे में आप सबको पता ही होगा, ये मतलब खाना पीना ऐश आरामी ये सब में बहुत मतलब बिलीव करने वाले टाइप ऐसे थे। तो ओबियसली अगर ये सब इत-, वो बाबा राम रहीम इतना अगर खाने पीने में ध्यान देंगे तो उनका बेटी भी ओबियसली ध्यान देंगे। तो इसलिए हमने याद किया था ऐसे कि गुरमीत बहुत अच्छा खाना खाती है तो उसका बहुत अच्छा टेस्ट है फूड का। तो इससे आप याद कर सकते हैं, मेरे हिसाब से आप कभी नहीं भूलेंगे। जब भी आप ये ऑप्शंस देखेंगे तो आपका बाबा राम रहीम का बेटी गुरमीत का याद आ जाएगा। तो चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। Question number five, what is the synonym of querulous? Querulous का मतलब आपको देख, क्वेरल मतलब झगड़ा करना होता है ना, जो झगड़ा करता है ना उनको बोला जाता है आपका क्वेरुलस। तो ऑब्वियसली ऑप्शन देख के ही आपको समझ में आ रहा होगा, option is your B, argumentative, जो बात बात पे झगड़ा करता है। फिर हम आगे बढ़ेंगे, बहुत आसान क्वेश्चन था इंग्लिश का। What is the synonym of massive? ये तो बहुत आसान है। आंसर इज योर एनॉर्मस, आपको पता होगा एनॉर्मस का मतलब होता है बहुत बड़ा। फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number seven, what is the synonym of cater? Answer is your D, provide. अच्छा, आपने तो सुना, सुना होंगे ना ये वाला केटरिंग सर्विस, ये आपने एक वर्ड देखे होंगे केटरिंग सर्विस, केटरिंग सर्विस आपने एक वर्ड देखे होंगे केटरिंग सर्विस। केटरिंग सर्विस क्या होता है? वो जो आपको केटरिंग का काम करते हैं, वो जो खाना पीना का ये सब जो देते हैं ना, उनको बोलते हैं केटरिंग सर्विस। ये तो आप जाने सुने होंगे केटरिंग सर्विस, ये शादी वगैरह में ये सब में होता है। तो केटर का मीनिंग हो गया आपका प्रोवाइड। फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number eight, what is the synonym of synopsis? ये आप सब ये वर्ड से फेमिलियर हैं। सर सिनोनिम्स का मतलब क्या होता है?
Answer is your C, index. Synonym, synopsis का मतलब होता है मेन पॉइंट्स। जो हम मेन पॉइंट्स को हाईलाइट करते हैं ना सर, उसको बोलते हैं सिनोप्सिस, जो हम इंडेक्स वगैरह को आप बोल सकते हैं। चलिए फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number 9, catching the earlier train will give us the dash to do some shopping. बहुत आसान है। Answer is your A, chance. Catching the earlier train will give us the chance to do some shopping. चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 10 आपके सामने ये रहा। The apples are now dash enough to be picked. बहुत आसान है। The apples are now ripe enough to do to be picked. Option is your B. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने ये रहा। Dash of the old paintings is a job of expert. Yes, you are right. Answer is your restoration. Restorations of the old paintings is a job of expert. चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 12 बहुत इंपॉर्टेंट है ये तो, मतलब फेवरेट होता है एग्जामिनर का ऐसा type questions. I hate dash, I hate sitting dash him as he always smells foul. वो बैड स्मेल करता है तो इसलिए मैं उसके पास में बैठने का मन नहीं होता है, मैं बैठने का कोशिश नहीं करूँगा, मु-, मुझे पसंद नहीं है। बहुत कंफ्यूजिंग है वर्ड होता है ये बिसाइड्स और बिसाइड। और मैं श्योर हूँ 90% जो आप ये वीडियो देख रहे होंगे ना, आप ये दोनों वर्ड में बड़ा कन्फ्यूजन है कि कौन सा वर्ड क्या होता है। आज के बाद आप कभी नहीं भूलेंगे। चलिए हम इसको याद कराते हैं, आपको कोशिश करेंगे याद कराने का। कोई पहले में हम आप, आपको आंसर दे देते हैं। I hate sitting dash, answer is your beside. Beside, beside होता है पास, किनारा, किनारो, बिसाइड। और बिसाइड्स होता है के अलावा, के अलावा मतलब क्या है? पास तो समझ में आ रहा है, नियर, जो पास में बैठे हुए उनको बोलेंगे हम नियर बोलेंगे। और आपके अलावा तो आप, मैंने ऐसे याद किया था, आप किसी और वे पे मत लेके जाइए, हम सब मैच्योर्ड हैं, बस ये एक शॉर्ट ट्रिक है आपको याद कराने के लिए। हम एस नाम का किसी को हम पसंद करते थे, ठीक है, हम एस नाम का किसी को हम पसंद करते थे और हमने आपको बोला कि अगर आप चले जाते हैं तो चले जाइए, आपके अलावा भी हमें कोई और मिल जाएगा, मिल जाएगी। ठीक है सर। तो बिसाइड्स, बिसाइड और बिसाइड्स में एक ही वर्ड का अंतर है, दैट इज़ योर एस। ठीक है सर। और एस जो वर्ड है, एस से आप किसी का नाम बना लीजिए और आपने बोला एस, जो भी एस से जो आपको ठीक लगता है, एस नाम बहुत फेमिलियर है, तो उनको आपने बोला कि सर मैडम आप जो भी नाम देना चाहते हैं कि आपके अलावा भी हमारा लाइफ चला चलेगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जाना चाहते हो तो जाइए, जाने वाले को कौन रोक सकता है। तो आज के बाद उम्मीद है कभी भी आपका डाउट नहीं होगा बिसाइड और बिसाइड्स में। एस आ गया तो उनके अलावा भी हमारा लाइफ चलेगा। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। उम्मीद है वाला यह शॉर्ट ट्रिक बहुत अच्छा लगा होगा आपको। आप हमें comment सेक्शन में बोलेंगे आपको कैसा लगा। चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने ये रहा। It dash that Jiang will not be selected for the post. ये वाला काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है क्योंकि बहुत करेक्ट तो लुक्स भी लग रहा है और सिम भी लग रहा है। अब हमें फाउंड भी और बिलीफ ये कौन सा मोस्ट अप्रोप्रिएट लग रहा है, क्योंकि इसमें जो गुवाहाटी हाई कोर्ट का जो आंसर की जो आया था उसमें दो आंसर की दिया हुआ था। हम आपको नहीं बोलेंगे, आप हमें बोलेंगे कि उसका करेक्ट आंसर आपके लिए क्या लग रहा है। फिर उसके बाद हम, हम आपको comment सेक्शन में बताएंगे कि मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या है, लेकिन आंसर दो सही है। गुवाहाटी हाई कोर्ट का ऐसा होता है कि दो तीन दो क्वेश्चन का दो आंसर भी सही हो जाता है, फिर उसके बाद वो ग्रेस मार्क देते हैं। तो उस हिसाब से हम आपका एक ऑप्शन नहीं देंगे, ये दो है। आप हमें बोलेंगे कि आपके लिए कौन सा अप्रोप्रिएट लग रहा है। चलिए सर फिर हम आगे बढ़ेंगे। Question number fourteen, who is the author of the inheritance of loss. ये बहुत आसान है, आप सबको पता होगा। इनहेरिटेंस ऑफ लॉस किसने लिखा था? किरण देसाई। फिर हम आगे बढ़ेंगे। Who is the captain of Indian national football team. ऐसा कोई नहीं होंगे आप में से जो इनका आंसर नहीं जानते, उनको इनके बारे में नहीं जानते। Answer is your Sunil Chhetri. Question number sixteen, who won the gold medal in Asian Games women two thousand sorry four hundred metre final race. आप भी इसका आंसर आप ऐसा कोई नहीं होंगे जिनको इनका आंसर नहीं पता, इनके बारे में नहीं पता है आपको। Answer is your Hima Das. चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे।
On which date the president of chief justice of India will retire superannuation. ये तो बेकार क्वेश्चन है, मैं ये बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा। तो आप बोलेंगे सर ये लिया क्यों है आपने? ये हमने इसीलिए लिया ताकि आपको वो फीलिंग्स दिलाने के लिए कि ये गुवाहाटी 2018 का क्वेश्चन पेपर हम ले रहे हैं, इसलिए हमने जानबूझ के ये क्वेश्चंस को हटाया नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है 2018 में कौन सुपर एनुएशन के लिए जा रहे थे, आप हमें करेक्ट आंसर बोलेंगे, इतना इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा है। इस अभी 2022 है, ये करंट उस 2019 में एग्ज़ाम हुआ था गुवाहाटी हाई कोर्ट का, जो उस टाइम के लिए ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था, लेकिन अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है तो हम स्किप कर रहे हैं। अब हमें आंसर बोलेंगे comment सेक्शन में। तो चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे। Question number 18, who was the pres who was the present chief justice acting of Guwahati high court. ये भी 2018 का ही करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है जो अभी इस मोमेंट के लिए चेंज हो गया। तो हमें उ-, हमने जानबूझ के उस टाइम का ऑप्शन लिया ताकि आपको पता चले ये 2018 का पेपर हम सॉल्व कर रहे हैं। हम अभी प्रेजेंट उनका नाम बता रहे हैं, अगर आपको पूछ लिया कहीं पे, हमारा इस करंट अफेयर्स के लिए इंपॉर्टेंट है। आंसर is your Kotiswar Singha, ये आप सबको पता होगा। वैसे अगर हम कहीं के गलत मतलब गलत कर रहे हैं तो आप हमें करेक्ट कीजिए। ये प्रेजेंट, प्रेजेंट का बात कर रहा हूँ मैं सर। तो present chief justice acting of Guwahati high court, अभी प्रेजेंट में जो एक्टिंग में है चल रहे हैं जो, उनके बारे में हमने आपको बोला, ये आप, आप, आप याद रखेंगे, कोटीश्वर सिन्हा। चलिए सर फिर हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने ये रहा, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, बड़ा मज़ा आने वाला है। वाइट अगर पीस का सिंबल है तो रेड क्या है? इसका करेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। करेक्ट आंसर होता है डेंजर, लेकिन डेंजर तो ऑप्शन में दिया नहीं है, तो जो ऑप्शन में से आपको अगर सिलेक्ट करना है तो आप क्या करेंगे? वैसे आप, आपको आंसर मिल ही गया होगा। रोज़ तो सर हो नहीं सकता है, है ना, ये रोज़ तो होगा नहीं, क्लीनिनेस का कोई दूर दूर से कोई रिलेशन है ही नहीं, क्लोज का क्या होगा? Close answer is your violence. Nineteen, nineteen का ऑप्शन हो गया आपका ए। फिर सर क्वेश्चन नंबर 20, अगर ट्रेन का, ट्रेन को अगर, ट्रेन को सर अगर स्टेशन से अगर रिलेट किया गया तो एयरक्राफ्ट का रिलेशन क्या होगा? ये आप हमें comment सेक्शन में बोलेंगे, इसका आपका आंसर कितना आ रहा है। वैसे आपको ऐसा कोई नहीं होंगे जिनका ये आंसर नहीं पता है, लेकिन अभी आप comment सेक्शन में बोलिए और हमें आपका मार्क्स आप बोलिए कि आपका ये वाला जो सेक्शन था हमारा, हमने इंग्लिश सेक्शन का भी लिया इंग्लिश लिया, फिर उसके बाद हमने रीजनिंग का भी दो तीन क्वेश्चन लिया और उसके बाद हमने जीएस का क्वेश्चन लिया। ये तीन सेक्शन हमने लिया और इसी के साथ हमारा गुवाहाटी हाई कोर्ट 2018 का क्वेश्चन पेपर हमारा पूरा कवर हो गया। उम्मीद है आपने ये वाला गुवाहाटी हाई कोर्ट का पूरा देखे होंगे। हमारा मैथ्स और रीजनिंग अभी बाकी है। अभी हम कोशिश कर रहे हैं, मैथ्स और रीजनिंग हमारा पैरेलल में क्लास चल रहा है, तो इसलिए हमने अभी मैथ्स और रीजनिंग का पीछे छोड़ रखा है। अभी हमारा साइड बाय साइड मैथ्स और रीजनिंग छोड़ के इंग्लिश और जीएस कवर हो जाए, क्योंकि वैसे ही तो मैथ्स और रीजनिंग रेगुलर क्लास मिल रहा था, तो इसलिए हमने सेक्शन का जो इम्पोर्टेंट को क्वेश्चन है इसको अभी हमने छोड़ रखा है। जब हमारा मैथ्स और रीजनिंग पूरा कंप्लीट हो जाएगा, फिर उसके बाद ये 2018 का जैसे मान लीजिए गुवाहाटी हाई कोर्ट में जो क्वेश्चंस आया हुआ है वो हमने इंग्लिश और जीएस कवर करवा लिया। अभी बाकी है हमारा मैथ्स और रीजनिंग। एक बार हमारा पूरा लेक्चर ख़त्म हो जाए, हमारा कोर्स करिकुलम ख़त्म हो जाए, फिर उसके बाद हम आपको ये सेक्शन भी रिवीजन मोड में हम आपका लास्ट फाइव इयर्स का करा के दे देंगे। जैसे हम इंग्लिश जीएस का रीजनिंग का कुछ क्वेश्चन जैसे कवर कर रहे हैं, वहाँ पे अलग से फिर से हम पूरा करेंगे फाइव इयर्स में, और इंशाल्लाह हम बहुत अच्छा करेंगे। आप टेंशन मत लीजिए, अपने प्रिपरेशन को आगे बढ़ाइए और हम बहुत अच्छा करने वाले हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर में ज़्यादा आप प्रेफरेंस दीजिए, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चंस मैं तो मान के चल रहा हूँ कि अगर आपने लास्ट फाइव इयर्स का अगर पूरा सब क्वेश्चन डिपार्टमेंटल याद कर लिया ना, जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, इंशाल्लाह मैं गारंटी दे सकता हूँ कि आप फिफ्टी तो कॉमन ला ही लेंगे। मैं इस बात का मैं गारंटी ले रहा हूँ, लास्ट फाइव ईयर्स के एक्सपीरियंस के हिसाब से बोल रहा हूँ। फिफ्टी प्लस आराम से डायरेक्ट वन थर्टी फाइव में आप कॉमन ले आ जाएंगे, direct ditto common including SSC जो हम आपका करा रहे हैं मैथ्स और रीजनिंग में एसएससी प्रीवियस ईयर जो करा रहे हैं। तो इसी के साथ हमारा ये लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। जाते जाते अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आपका मोटिवेशन हमारे साथ बना रहेगा। तो चलिए सर, आज के लिए यही तक। Thank you so much, take care, bye, good bye.